Hello friends, welcome to my channel Jyoti's kitchen. आज हम बनाएंगे अरबी के पत्तों की सब्जी, जिसे पात्रा भी बोला जाता है। Arbi Ke Patte Ki Sabzi या पात्रा बनाने के लिए हमने यहाँ अरबी के पत्ते लिया है, जिसे अच्छी तरह से धो लिया है। पात्रा बनाने के लिए सबसे पहले हम बेसन का पेस्ट तैयार करेंगे। पेस्ट बनाने के लिए हमने यहाँ एक कप बेसन लिया है। इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक और अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। फिर थोड़ा सा पानी डालकर गाढ़ा पेस्ट तैयार करेंगे। पानी थोड़ा थोड़ा करके हिसाब से ही डालेंगे, जितना ज़रूरत हो। इसे अच्छी तरह से मिलाते हुए करीब पाँच मिनट तक फेंटेंगे। बेसन के फेंटने से पात्रा कुरकुरे और एकदम सॉफ्ट बनेगी। पेस्ट रेडी हो गया है। अब अरबी के पत्ते पर ये जो पेस्ट हमने बनाया है, इसे इस पर स्प्रेड करेंगे। पेस्ट स्प्रेड करते समय एक हाथ से पत्ते को दबा कर रखेंगे। ऐसा करने से पत्ते खिसकेंगे नहीं और आसानी से पत्तों पर पेस्ट स्प्रेड हो जाएगा। पत्ते पर घोल स्प्रेड हो गया है। अब इस पर दूसरा पत्ता रख कर इस पर भी पेस्ट को अच्छी तरह से फैला देंगे। इसी तरह से एक पर एक पत्ते को रखते जाएंगे और पेस्ट को लगाते जाएंगे। हमने यहाँ तीन पत्तों से इसे बनाया है। आप इसे ज़्यादा पत्ते से भी बना सकते हैं या फिर एक या दो पत्ते से भी बना सकते हैं। अब इन पत्तों को एक साइड से पकड़कर रोल करते जाएंगे, जैसे रोटी रोल करते हैं उसी तरह से इसे रोल कर देंगे। इसे धागा से बांधने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये ऐसे ही चिपक जाता है। हमने यहाँ दो रोल बना लिया है। एक रोल थोड़ा पतला लग रहा है क्योंकि इसमें हमने दो पत्ते का यूज किया है। अब इसे हम स्टीम करेंगे। स्टीम करने के लिए एक बर्तन में पानी गर्म कर इस पर कोई भी जालीदार बर्तन रख कर इस पर बनाए हुए रोल को रखेंगे। फिर इसे 10-15 मिनट ढक कर पका लेंगे। 15 मिनट हो गए हैं। अब यह पक गया है। अब इसे एक प्लेट में निकाल कर ठंडा कर लेंगे। यह अच्छी तरह से ठंडा हो गया है। अब इसे छोटे-छोटे पीसेस में काट लेंगे। इसके पीसेस आप अपने हिसाब से छोटे बड़े रख सकते हैं। ये देखिए कितने अच्छे इसके लेयर बने हैं। आप इसे ऐसे ही खा सकते हैं या तेल में फ्राई करके भी खा सकते हैं। सभी पात्रा को हमने बराबर पीसेस में काट लिया है। अब इसके लिए मसाला तैयार करेंगे। मसाला बनाने के लिए हमने लिया है एक प्याज, एक टमाटर, 10-15 लहसुन की कलियां, अदरक, एक हरी मिर्च लेंगे। आप अपने अनुसार मिर्च ज़्यादा ले सकते हैं। इसी में हम और मसाला डालेंगे। आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और एक चम्मच सरसों पाउडर लेंगे। इन सभी को पीसकर पेस्ट तैयार कर लेंगे। मसाला को हमने पीस लिया है।
अब एक पैन में तेल गरम करेंगे, फिर इसमें एक एक पात्रा को डालकर फ्राई करेंगे। गैस का फ्लेम को मीडियम रखेंगे और जैसे पकौड़ा फ्राई करते हैं उसी तरह से इसे फ्राई करेंगे। इसका कलर थोड़ा थोड़ा चेंज होने लगा है। इस, इसके लेयर कितने अच्छे और साफ दिख रहे हैं। इसे पलट पलट कर इसी तरह से लाल कर लेंगे। और फ्रेंड्स, ये अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। अब इसे तेल से निकाल लेंगे। अब इस बचे हुए तेल में ही सरसों और तेजपत्ता डालेंगे। जब सरसों चटकने लगे तब इस पिसे हुए मसाला को इसमें डालेंगे। अब इसमें हल्दी डालेंगे क्योंकि मसाला पीसते समय हमने हल्दी नहीं लिया था। अब इसमें थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे जिससे इसमें कलर अच्छा आएगा। अब मसाला को मीडियम फ्लेम पर धीरे धीरे भूनेंगे। हम इस पात्रा की सब्जी को मछली वाला फ्लेवर देंगे, इसलिए हमने इसमें सरसों और सरसों पाउडर का यूज किया है। आप सरसों पाउडर यूज नहीं करना चाहते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं। मसाला अच्छी तरह से भून गया है। अब इसमें पानी डालेंगे और इसमें उबाल आने देंगे। पानी उबलने लगा है। अब इसमें फ्राई किए हुए पात्रा को डालेंगे। फिर टेस्ट अनुसार नमक डालकर मिला देंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो मेरे इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए बेल आइकन के साथ, ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो पात्रा भी बनकर तैयार हो गया है। इसे ज़्यादा देर नहीं पकाएंगे, नहीं तो यह गल जाएगा। आप इसे रोटी चावल किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। अब इसे सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे।